होता कैसे है? चलिए ये क्वेश्चन करेंगे अब, एक और क्वेश्चन। पिछले सवाल में किसी का डाउट है तो बता देना एक बार। तुषार, यस, या फिर एक क्वेश्चन मैं ये कर लेता हूं, दोनों का इकट्ठा डाउट ले लूंगा, ठीक है। एक क्वेश्चन ये कर लेता हूं, दोनों का इकट्ठा ही डाउट ले लूंगा मैं, चिंता मत करो। चलिए सर, कहता है यहाँ पे, और भाई बुक ले लो, काफी बच्चे ना बहुत कंजूसी करते हैं, तो बुक ले लो आप। Calculate margin of safety of each of the following cases, independent situation, margin of safety निकालना है। पहला पॉइंट, break even point दे रखा है आपको और एक्चुअल सेल्स दे रखा है, तो क्या आप margin of safety निकाल सकते हो? जी हाँ। Point number one, margin of safety कहता है सर अगर हंड्रेड में से मैंने break even point का परसेंटेज को माइनस कर दिया तो एमओएस का परसेंटेज आ जाएगा। That is हमारे पास कितना आएगा, हंड्रेड माइनस में फोर्टी यानी कि सिक्सटी परसेंट आ गया। और अगर in the terms of amount चाहिए एमओएस, तो एमओएस को क्या करना है, एक्चुअल सेल्स में से मल्टीप्लाई कर देना है एमओएस का परसेंटेज। तो सर एक्चुअल सेल्स हमें दे रखा है जो कि कितना है हमारा चालीस हजार, तो चालीस हजार में से हम सिक्सटी परसेंट ले लेंगे तो that is आ गया हमारा चौबीस हजार रुपए। तो एक सवाल का आंसर डन हो गया। चलिए आते हैं सवाल नंबर टू पे। टू में कहता है सर एक्चुअल सेल्स हम आपको बता रहे हैं, मैंने ठीक है सर एक्चुअल सेल्स है कितना सर चालीस हजार एक्चुअल सेल्स है, break even point कितना है पच्चीस हजार, break even point हमारा है पच्चीस हजार, ये रुपीस में है या यूनिट में सर? यूनिट में दोनों है। तो अगेन एक्चुअल सेल्स का यूनिट दे रखा है, ब्रेक इवन अभी अभी रिसेंटली हमने किया है तो यहाँ पे हम निकाल सकते हैं। तो कैसे निकालेंगे सर? सर पहले हम निकाल लेंगे एमओएस का परसेंटेज। एमओएस का परसेंटेज क्या होगा पच्चीस हजार, आ, आ, क्या दे रखा है break even point दे रखा है, है ना, एक्चुअल सेल्स दे रखा है, break even point दे रखा है, कोई बात नहीं, पहले हम निकाल लेते हैं क्या, चलिए एक्चुअल सेल्स का यूनिट, break even point का यूनिट। तो सर एक्चुअल सेल्स क्या होता है, एक्चुअल सेल्स होता है break even point, break even point का आप यूनिट रख लो और प्लस में एमओएस का यूनिट, यही तो होगा, दोनों का जोड़ ही होता है एमओएस और break even point का। तो अगर ध्यान से देखें तो हमारे पास ये भी पता है और ये भी पता है, तो ये इजीली निकल जाएगा। तो आपका एमओएस क्या आ जाएगा सर, आप माइनस कर देंगे, बड़ी सीधी सी बात है, चालीस हजार में से कितना पच्चीस हजार, तो आपका जवाब आ गया सर पंद्रह हजार रुपए। दूसरे का भी आंसर हमने निकाल लिया है। हाँ यूनिट आएगा, हाँ वो यूनिट लिख दीजिएगा आप।
चलिए एक और आंसर नंबर थ्री पे चलते हैं। break even point दे रखा है, देखो कितना आपको सिंपल सा क्वेश्चन है। तो एमओएस क्या होगा हमारा हंड्रेड में से माइनस सेवेंटी फाइव परसेंट। और ऐसे सवाल एग्जाम में आते हैं, आप मत समझना कि नहीं आते, ऐसा आएगा क्या, ऐसा चार नंबर में क्वेश्चन पूछा जाता है। जिन्होंने कर रखा है वो तो कर लेगा, जिन्होंने नहीं कर रखा वो सोचेगा सवाल ही गलत है, कुछ दिया ही नहीं इसके अंदर, तो आपको समझना पड़ेगा वो। जैसे एक लाइन का क्वेश्चन दे दिया और तीन नंबर में पूछ लिया कैलकुलेट margin of safety, तो जिसने पूरा डिटेल में कर रखा होगा तो कर लेगा, जिसने नहीं कर रखा होगा तो बोलेगा कुछ दिया ही नहीं सवाल में तो कैसे करें हम। तो कई बार ऐसा हो जाता है। फोर्थ पॉइंट कहता है पीवी रेशियो दे रहे हैं हम, प्रॉफिट आपको दे रहे हैं, तो आपको पता ही है आपका एमओएस का फॉर्मूला क्या है। एमओएस का फॉर्मूला है प्रॉफिट अपॉन में पीवीआर, ठीक है ना। और ये जो पीवीआर निकालने जा रहे हैं हमारे, ये एमओएस किसमें रहता है, ये एमओएस रहता है हमारा रुपीस में, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो प्रॉफिट है हमारा कितना सर, पैंतीस हजार, पैंतीस हजार डिवाइडेड बाई कितना कर देंगे सर, फोर्टी परसेंट, जीरो पॉइंट फोर। तो पैंतीस हजार का जीरो पॉइंट फोर करते हैं हम, पैंतीस हजार डिवाइडेड बाई पॉइंट फोर यानी एटी सेवन फाइव हंड्रेड, ये भी आंसर हो गया डन। चलिए सर अगले आंसर पे चलते हैं। तो management account तो वैसे ही मजेदार है। पांचवा पॉइंट, कंट्रीब्यूशन पर यूनिट बीस रुपए और प्रॉफिट भी दे रखा है आपको, तो सीपीयू दे रखा है और प्रॉफिट दे रखा है। सर क्या निकालना है यहाँ पे हमें, margin of safety. Margin of safety निकालने का मतलब है सर कंट्रीब्यूशन पर यूनिट। अब थोड़ा सा मैं डिटेल में जाता हूँ। सेल्स क्या होता है हमारा सर, सेल्स होता है हमारा variable cost प्लस में fixed cost प्लस में प्रॉफिट, यही होता है हमारा सेल्स। सर अगर देखा जाए कंट्रीब्यूशन क्या होगा, इन दोनों का जोड़ क्या होगा, कंट्रीब्यूशन होगा, ठीक है ना। यानी इन दोनों को ऐड करेंगे तो कंट्रीब्यूशन होगा, और प्रॉफिट क्या होगा इसी के अंदर। यानी अगर मैं बात करूं कंट्रीब्यूशन क्या होता है सर, तो कंट्रीब्यूशन कहोगे सर fixed cost प्लस में प्रॉफिट, ये हमने पहले ही सीखा हुआ है, fixed cost प्लस में प्रॉफिट। तो आपको कंट्रीब्यूशन का यूनिट दे रखा है, यूनिट यानी बीस है, ठीक है ना। मान लेते हैं कि बीस रुपए एक यूनिट है, नंबर ऑफ अगर यूनिट पता चल जाए तो हो जाएगा, बात बन जाएगा नंबर ऑफ यूनिट। तो आपको दो बातें पता है, आपको fixed cost नहीं पता चल रहे हैं, fixed cost इजीली निकाल सकते हो क्या, कंट्रीब्यूशन पर यूनिट बीस है, fixed cost आपको नहीं पता सर, प्रॉफिट आपको पता है कितना है सर, पंद्रह हजार है, और हमारा कितने यूनिट बिकेगा, अब ध्यान दीजिएगा, पहले ये सवाल देखिए आप, फिर मैं आगे चलता हूं। यानी सर हमारे पास ये पर यूनिट है और ये रुपीस में, तो दोनों फ्रैक्शन में अलग अलग आ रहा है। तो अब बात आती है सर कि हमारा प्रॉफिट हो रहा है, यानी हमें क्या निकालना है, margin of safety. तो margin of safety का मतलब हमें सेल्स निकाल के देना है, वो सेल्स निकाल के देना है जो एक्स्ट्रा सेल्स है break even point के बाद। अब हमें कंट्रीब्यूशन दे रखा है, कंट्रीब्यूशन बीस रुपए है सर। तो एक एग्जाम्पल ये ले सकते हो कि चलो कंट्रीब्यूशन हमारा बीस रुपए है तो वेरिएबल कितना होगा हमारा एट्टी परसेंट, ऐसे हो सकता है ना। और आपका एक फॉर्मूला और होता है यहाँ पे, जो कि मैं बताऊं मैं बताऊं कौन सा फॉर्मूला होता है यहाँ पे लगाने को, नहीं तो इसी फॉर्मूले से पुट कर लेते हैं। कंट्रीब्यूशन दे रखा है, ये क्या है, यूनिट है, रुपीस है। तो मैं ऐसा करता हूं, मैं ऐसा करता हूं, यहाँ पे फिक्स कॉस्ट को एक्स अगर मान लेते हैं तो ये आ जाएगा बीस रुपए, बीस रुपए से हम डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा यूनिट के टर्म्स में, यूनिट के टर्म्स में आ जाएगा हमारा। आ, एक चीज तो इसमें कोई ना कोई मिसिंग तो नहीं है, कंट्रीब्यूशन, अरे हाँ, यहां से break even point तो निकाला ही जा सकता है ना, नहीं break even point भी निकलेगा, फिक्स कॉस्ट चाहिए, फिक्स कॉस्ट चाहिए हमें, और फिक्स कॉस्ट अगर मैं कंट्रीब्यूशन बीस रखता हूँ और ये आ जाएगा पंद्रह, तो आ जाएगा हमारा पंद्रह डिवाइडेड बाई बीस, सात सौ पचास, जो फिक्स कॉस्ट हो नहीं सकता, इन टू में बीस, सात सौ पचास, पंद्रह हजार, ये नहीं होगा। एक बार जिसके पास बुक है, बुक में देख के बताइए यही पॉइंट है या कुछ इसमें मिसिंग है, मैं देख लेता हूँ बुक में, क्योंकि सारे सवाल बुक के ही हैं। चौबीस हजार, पंद्रह हजार, ठीक है, प्रॉफिट अपॉन में पीवी रेशियो, ठीक है। चलिए, तो मैं इस सवाल को दे तो रखा है, लेकिन इसका आंसर मेरे हिसाब से ठीक नहीं है। बुक के अंदर भी बुक वालों ने क्या करा, इसी को ट्वेंटी परसेंट मान लिया, हंड्रेड अजम्पशन लेके ट्वेंटी परसेंट मान के कर दिया। तो मैं इस सवाल को काट देता हूँ, सात सौ पचास यूनिट निकाल दिया, मेरा आ भी रहा था, लेकिन हम इस सवाल को नहीं करेंगे अब, क्योंकि इसके अंदर एक पॉइंट और मिसिंग है जो कि देना चाहिए था मेरे को। जो मेरे पास टाइपिंग है वही है मेरे पास। चलिए ठीक है, बताइए अब दोनों में डाउट।
बताइए अब कोई डाउट इसमें से। हमने दो सवाल किए हैं अभी, एक एट किया है और एक ये किया है। और एक बार क्लियर है नहीं है मुझे बता देना, मुझे तो लग रहा है कि कहीं ब्लर ना आ रहा हो। एक बार बता देना क्लियर विजुअल है आप सभी को। मैं एक बार यहाँ भी चेक कर लूं, पता नहीं मुझे क्यों आज ब्लर दिख रहा है। चलिए, हाँ जी तुषार बताइए,
अ, सर मेरे को ना पीछे वाले क्वेश्चन में डाउट था।
बताओ।
सर इसमें ना अ, सर लास्ट जो पॉइंट है एट्थ पॉइंट, इसमें लिखा है हंड्रेड टेन थाउजेंड यूनिट्स है actual sales and margin of safety है ट्वेंटी फाइव हंड्रेड यूनिट्स।
हम्म hmm
तो सर इसमें से हम टेन थाउजेंड में से ट्वेंटी फाइव यूनिट्स को माइनस करके बीईपी जो आएगा वो यूनिट्स में नहीं निकाल सकते?
हम्म बीईपी आप यूनिट्स में निकालना चाहते हैं? हाँ ये भी हो सकता है डेफिनेटली। मैंने इसमें एट्थ में क्या परसेंटेज निकाल दिया है, आप यूनिट्स में भी निकाल सकते हो, ठीक बोल रहे हो, तो वही आ जाएगा आपका, यूनिट निकाल सकते हो, चलेगा ये भी, ठीक है।
हाँ ठीक है सर, Thank you.
Yes Sachin,
sir जो आपका फॉर्मूला लास्ट वाला कि margin of safety profit upon PVR,
कौन से वाले सवाल बोल रहे हो आप?
सवाल ही मैं फॉर्मूले की बात कर रहा हूँ जो आपने अभी लिखवाया था, प्रॉफिट अपॉन पीवीआर एमओएस का। हाँ जी सर। सर लास्ट, हाँ जी सर, इसका कॉन्सेप्ट समझ नहीं आया कि ये प्रॉफिट अपॉन पीवीआर से एमओएस कैसे निकल रहा है, बस ये।
ये प्रॉफिट, ये देखो मैं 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 बताता हूँ, ये प्रॉफिट है
यस सर।
और पीवीआर क्या होता है? पीवीआर होता है हमारा एक तरीके से, पीवीआर भी हमारा प्रॉफिट का ही रेशियो होता है।
सर कंट्रीब्यूशन का सेल का कितना परसेंट होता है?
हाँ यही होता है कंट्रीब्यूशन, यानी variable cost नहीं है, ये प्रॉफिट का हिस्सा एक तरीके से है, ठीक है ना।
यस सर।
तो अगर मैं आपसे बोलूं कि मैं दस रुपए की दस परसेंट कमाई कर रहा हूं और मेरी कमाई दस रुपए है, तो सेल्स बता दो कि जिसपे मैं कमा रहा हूं, तो आप क्या करोगे? आप करोगे दस डिवाइडेड बाय पॉइंट वन, तो आप बता दोगे फट से सौ रुपए की कमाई है आपकी। तो सौ पे ही तो दस परसेंट दस रुपए बन रहा है। तो आपको एक तो कितना कमाई हो रहा है ये बता रहा है और उस कमाई का परसेंटेज बता रहा है, प्रॉफिट का रेशियो। तो दोनों को जब डिवाइड करोगे तो आप हंड्रेड परसेंट पे पहुंच जाओगे ना। नहीं समझ में आया? देखो आपका, मैंने बोला कि भैया आपका ना प्रॉफिट है, आप कोई भी बिजनेस कर रहे हो और वहां पे प्रॉफिट आपका आता है दो हजार और आप ना बीस परसेंट का मार्जिन रखते हो, तो बताओ आपका सेल्स क्या होगा।
नहीं।
तो आप क्या करोगे सर, दो हजार प्रॉफिट डिवाइडेड बाय जीरो पॉइंट टू, तो इसका मतलब सर ये आ जाएगा हमारा कितना, दस हजार का। यानी हमारा दस हजार रुपए का अगर हम सेल्स करते हैं तो उसके ऊपर हमारी अर्निंग होगी सर कितनी, दो हजार। अब दस हजार का निकाल के देख लो आप ट्वेंटी परसेंट कितना बनता है, दो हजार बनता है। यानी सर अगर ऊपर प्रॉफिट है और नीचे प्रॉफिट का रेशो रख दें तो ये वो पॉइंट हमें दिखाएगा कि हमने एक्चुअल सेल्स कितना किया जिसके ऊपर प्रॉफिट कमाया जा रहा है। तो margin of safety भी तो यही बताता है कि वो सेल्स जिसके ऊपर प्रॉफिट कमाया जा रहा है। तो ये प्रॉफिट है और ये प्रॉफिट का रेशो है, और इनटू किया तो हमें टोटल पता चल गया कि एक्चुअल कितनी कमाई आ रही है।
ठीक है सर, अब समझ आ गया।
ठीक है ना, ठीक है। चलिए चलिए और सवाल पे चलते हैं हम, और सवाल पे आ जाते हैं। ये सवाल भी कर लिया, ये भी कर लिया, ये भी कर लिया। चलिए छोटे छोटे सवाल हैं, फटाफट हो जाएगा। कहता है the profit volume ratio Escort limited 50%, शायद नहीं दिख रहा हो आपको, मैं इसे इधर कर देता हूं। कहता है प्रॉफिट रेशो एस्कॉर्ट लिमिटेड 50%, यानी पीवीआर दे दिया है इसने, पीवीआर दे दिया कितने परसेंट सर, 50%। एमओएस दे दिया सर, एमओएस कितने परसेंट दे दिया, 40%। You are required to work out with the net profit of break even point if sales volume आपका कितना है सर, दस लाख, दस लाख रुपए का। अगर आपका सेल्स है दस लाख रुपए का तो आपसे पूछा जा रहा है आप बताइए break even point कितना होगा। तो बड़ी सीधी सी बात है, यहां तो ऐसे ही निकल जाएगा आंसर। कैसे निकलेगा, क्योंकि आपको यहाँ पे ध्यान देना, आपको break even point का परसेंटेज पता चल जाएगा क्या? बिल्कुल पता चल जाएगा सर, break even point का परसेंटेज हमें कैसे पता चलेगा, 100 माइनस में एमओएस का परसेंटेज दैट इज 40%, यानी क्या आ गया हमारा 60%। तो हम निकाल लेंगे ना सीधा, सेल्स हमारा कितना है, तो break even point, break even point, break even point हमारा क्या आएगा सर, सेल्स माइनस में आपका break even point का परसेंटेज दैट इज हमारा आ गया सर 10 लाख इंटू में 60%, तो ये आ गया हमारा 6 लाख, ये आ गया 6 लाख। तो सर पीवीआर का तो कोई इस्तेमाल ही नहीं किया, नहीं किया जी पीवीआर का इस्तेमाल, जैसे निकल सकता है हमने वैसे निकाल लिया यहाँ पे, ठीक है। ये आ गया हमारा 6 लाख रुपए। एक सवाल ये भी हमारा क्या हो गया, डन हो गया। तो सवाल में देखो कुछ बच्चे कह सकते हैं सर आपने पीवी रेशियो का इस्तेमाल ही नहीं किया कुछ भी, यहाँ से भी तो कुछ कर सकते थे, तो कोई जरूरत ही नहीं था। कहता है break even sales if sales volume हमारा दे रखा था, ठीक है। चलिए हम अगले सवाल पे चलते हैं फिर से।